हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं कि एक Facility Manager के इंटरव्यू में किस तरीके के सवाल पूछे जा सकते हैं। तो Facility Manager आप जानते हैं कि पूरे फैक्ट्री के अंदर या किसी यूनिट के अंदर जो है वो पूरा मैनेजमेंट देखता है कि वहाँ पर सारे मशीनों का मेंटेनेंस ठीक तरीके से हो रहा है या नहीं, क्या वो मशीन सबके लिए इस्तेमाल करने के लिए सेफ़ है या नहीं, और बाकी जो सप्लायर्स वगैरह हैं उनके साथ कांटेक्ट बना करके रखना, रेनोवेशन के काम करवाना, रिपेयरिंग के काम करवाना, तो ये सारे जिम्मेदारी जो है वो एक Facility Manager के ऊपर होती है। तो इस पोस्ट के लिए अगर कोई आदमी इंटरव्यू देने जाए तो उसको किस तरीके के सवाल पूछे जा सकते हैं, आज हम वही देखने वाले हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों शुरुआत जो है वो हमेशा से ही आसान सवालों से ही होती है, बाद में सवाल जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा स्पेसिफिक होते चले जाते हैं और कठिन होते चले जाते हैं। तो हम भी शुरुआत वैसे ही करेंगे, सबसे पहले सिंपल सिंपल क्वेश्चन देखेंगे और बाद में जो है वो और डिटेल में जाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहला सवाल आपसे ये पूछा जा सकता है कि आप अगर वहाँ पर फ्लोर पर काम कर रहे हैं, वहाँ पर सारी मैनेजमेंट देख रहे हैं, तो ऐसे में अगर मैं आपसे कहूँ कि एनर्जी बचाने के लिए कुछ आप उपाय करें तो आप क्या करेंगे? क्योंकि कोई भी कंपनी है वो कम से कम एनर्जी में जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट बनाना चाहती है, कम से कम बिजली में या जो भी एनर्जी सोर्स वो इस्तेमाल करते हैं। तो फिर आप क्या करेंगे? मान लीजिए एनर्जी यानी कि बिजली को बचाना है आपको, तो क्या-क्या किया जा सकता है? तो आप बता सकते हैं कि जहाँ पर फालतू बिजली जा रही है वो मैं कौन से कौन से पोजीशंस है वो मैं पहले मार्क करूँगा कि यहाँ पर ये लाइट की ज़रूरत नहीं है, या यहाँ पर बिजली फालतू में जा रही है, या कोई एक मशीन है जो कि बहुत ज़्यादा स्लो काम कर रही है जिसकी वजह से दूसरे बाकी के मशीन चालू रखने पड़ रहे हैं, तो उस मशीन को कैसे फास्टन अप किया जाए जिसकी वजह से बाकी के मशीन्स फालतू में चालू नहीं रखने पड़ेंगे। तो इस तरीके के जो है वो आप जवाब दे सकते हैं। साथ ही साथ आप ये भी कह सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी एफिशिएंट लाइटिंग हम कर सकते हैं हमारे फ्लोर के ऊपर, क्योंकि जाहिर सी बात है कि ज़्यादा से ज़्यादा हैलोजन वगैरह जो लगाते हैं तो वो ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करते हैं, तो उसकी जगह पर अगर आप उसको एलईडी के साथ रिप्लेस करते हैं तो उसके थ्रू काफ़ी ज़्यादा एनर्जी जो है उसकी बचत हो सकती है। साथ ही साथ आप वो भी सजेशन दे सकते हैं जैसे कि हम थोड़ा बहुत सोलर पावर से भी काम चला सकते हैं हमारा, यानी कि जो गर्मियों के दिन है, गर्मियों के दिन के अंदर हम सोलर पावर से थोड़ा सा काम चला सकते हैं, या मे बी हम अगर थोड़ा सा विंड टरबाइन की तरफ मुड़ जाए, थोड़ा एक विंड टरबाइन वगैरह इंस्टॉल कर ले, तो उससे भी हम एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस कर सकते हैं, एक रीन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स हमारे लिए हो जाएगा।
तो इस तरीके से जो है वो आप अलग-अलग सॉल्यूशन सामने रख सकते हैं। इसके अलावा पूछा जा सकता है कि मान लीजिए आपने कॉन्ट्रैक्टर को हायर किया है वहाँ पर रिनोवेशन के काम करने के लिए, तो ऐसे में अगर आपको ये पता चला कि वो कॉन्ट्रैक्टर जो है वो सेफ्टी के सारे मेजर्स ध्यान में रखते हुए काम नहीं कर रहा है या उसके वर्कर्स जो है वो पूरी तरीके से सेफ्टी इक्विपमेंट का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं काम करते वक्त, तो आप क्या करेंगे? तो आप ये जवाब दे सकते हैं कि हम उनको जा कर के पहली बात तो ये बताएंगे कि आप कृपा करके जो है वो सेफ्टी गियर ज़रूर अपने वर्कर्स को दें, उनको वो पहनने के लिए कह दीजिए। अगर यहाँ पर खुदा न खास्ता कोई हादसा हो जाता है तो फिर जिम्मेदारी हमारी नहीं होगी, क्योंकि आपने जो है वो काम करते वक्त सेफ्टी गियर नहीं पहना है, तो इसकी वजह से वो जिम्मेदारी हमारी नहीं होगी। तो आप जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा हाईएस्ट सेफ्टी का वहाँ पर ध्यान रखें, तो हमारा काम भी ठीक ढंग से हो और आपके वर्कर्स जो हैं वो भी सेफ रहें। इसके अलावा दोस्तों बड़े-बड़े कंपनियों के अंदर जो है वो सप्लायर्स और कंपनी के मीट्स वगैरह भी होते हैं। तो ऐसे में आपसे ये पूछा जा सकता है कि एक Facility Manager के तौर पर अगर आपके कंपनी के अंदर कोई बड़ा वहाँ पर फंक्शन होने वाला है तो पूरे प्लेस को आप किस तरीके से तैयार करेंगे। तो हो सकता है कि फैक्ट्री विजिट के लिए कोई आने वाला हो, कोई बड़ा मिनिस्टर वगैरह आने वाला हो, तो उसको आप पूरी फैक्ट्री को किस तरीके से मैनेज करेंगे। तो सबसे पहली बात आप कह सकते हैं कि सारी चीज़ें साफ़ सुथरी हो, सारे जो हमारे वर्कर्स हैं वो बिल्कुल करेक्ट यूनिफॉर्म में हो, सारे सेफ्टी इक्विपमेंट्स बिल्कुल टॉप नॉच हो, पूरा एक ऑडिट हो सेफ्टी का कि कहीं भी जो है वो उंगली उठाने के लिए जगह ना मिले कि यहाँ पर सेफ्टी के सारे रेगुलेशंस फॉलो किए जा रहे हैं या नहीं। और बाकी फिर साफ़ सफाई रखना और बाकी के अरेंजमेंट्स करना, वहाँ पर आ, बिल्कुल जो है प्लेजेंट माहौल मिले, इसकी वजह से ज़रूरी अगर कुछ डेकोरेशंस वगैरह करना है तो उसका इंतज़ाम करना, बैठने की पूरी व्यवस्था देखना, तो ये सारी चीज़ें आप बता सकते हैं कि किस तरीके से आने वाले व्यक्ति को जो है वो आपका प्लांट जो है वो बिल्कुल डिसेंट लगे, ऐसा लगे कि वहाँ पर जो है वो सारे चीज़ें जो है वो बिल्कुल अच्छे से कैरी आउट की जा रही है। तो दोस्तों अब थोड़े से जो है वो रोल स्पेसिफिक हम सवाल देखते हैं, यानी कि थोड़े से पर्टिकुलर सवाल देखते हैं। तो अगर मान लीजिए कोई आदमी पहले काम कर चुका है Facility Manager का, तो उसको ये पूछा जा सकता है कि एज अ Facility Manager आप कहाँ कहाँ पर इंस्पेक्शन करते थे, आपके प्रीमाइसिस के अंदर आप कितनी बार इंस्पेक्शन करते थे, कौन सी कौन सी चीज़ों का इंस्पेक्शन करते थे। तो आपके रेज्यूमे में तो उनको पता ही होगा कि कौन से फैक्ट्री के अंदर आप काम करते थे या कौन से यूनिट के अंदर काम करते थे। तो उससे रिलेटेड वो पूछ सकते हैं कि आप वहाँ पर क्या-क्या देखते थे, क्या-क्या नहीं देखते थे। मान लीजिए कोई अगर शुगर फैक्ट्री है, वहाँ पर आप एज ए Facility Manager के तौर पर काम कर रहे हैं, तो वो आपसे पूछ सकते हैं कि आप प्रीमाइसिस में क्या-क्या देख सक देखते थे या देख सकते थे। तो आप बता सकते हैं कि बॉयलर देखता था मैं, बॉयलर के प्रेशर्स देखता था, जहाँ पर जो गन्ने का जूस है उसको उबाला जाता है, तो उन बॉयलर्स को मैं देखता था, उनकी सेफ्टी देखता था, वो ठीक तरीके से क्लीन हुए हैं या नहीं ये भी मैं देखता था। साथ ही साथ जो बर्नर्स वगैरह थे वो भी मैं चेक करता था। तो इस तरीके से जो है आपके क्या-क्या काम थे ये आपसे पूछा जा सकता है, तो उससे आप विस्तार में बता दीजिएगा। इसके अलावा एक सवाल ये भी आ सकता है कि एक Facility Manager जो है वो कहाँ-कहाँ पर लीगल मैटर्स में इन्वॉल्व होता है या कहाँ-कहाँ पर रिस्पॉन्सिबल होता है। तो दोस्तों इसके जवाब के खातिर आप ये बता सकते हैं कि जहाँ-जहाँ पर इंडस्ट्रियल लेवल के जो रूल्स एंड रेगुलेशन है सेफ्टी के, उसके लिए हम रिस्पॉन्सिबल होंगे। साथ ही साथ थोड़ा बहुत जो अकाउंटिंग का काम वहाँ पर करना पड़ता है, वहाँ पर भी जो रूल्स एंड रेगुलेशन सेट किए गए हैं गवर्नमेंट की तरफ से, वहाँ पर भी हम लीगली रिस्पॉन्सिबल होंगे कि वो काम ठीक तरीके से हो रहा है या नहीं, वर्क एथिक्स के अनुसार हो रहा है या नहीं। साथ ही साथ इंश्योरेंस जो है उसके लिए भी हम रिस्पॉन्सिबल रहेंगे लीगली, क्योंकि ये जो इंश्योरेंस के पैकेजेस खरीदना, उनको रिन्यू करना, ये भी इन्हीं के पास काम होता है, तो उसका मैनेजमेंट भी यही लोग देखते हैं, तो उसके लिए भी ये लोग जो है वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इसके अलावा आपको ये भी पूछा जा सकता है कि एक Facility Manager को कौन सी कौन सी चीज़ों का रिकॉर्ड रखना होता है। तो इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे कि मैंने कहा कि इंश्योरेंस कौन सा पैकेज लिया है, वो कब रिन्यू करना है, उसके अंदर क्या-क्या कवर होता है, क्या-क्या कवर नहीं होता है। साथ ही साथ सेफ्टी इक्विपमेंट्स हमारे पास कितने हैं, हमारे वर्कर्स को कितने दिए गए हैं। इसके अलावा जो ऑडिट वगैरह होते हैं उसके सारे रिकॉर्ड्स इनको रखने होते हैं। थोड़ा बहुत अकाउंट्स के भी रिकॉर्ड इनको रखने होते हैं कि कितना सप्लाई आया है, कितना सप्लाई गया है, तो इसके बारे में भी रिकॉर्ड इनको जो है वो वहाँ पर रखना पड़ता है। इसके अलावा रिन्यूएशन के काम के लिए कितने फंड्स चाहिए होंगे, कितने खर्च हुए हैं, इसके बारे में भी ये लोग रिकॉर्ड रखते हैं। कौन से कौन से रिन्यूएशन के काम हुए हैं, कौन से नहीं हुए हैं, इसका भी रिकॉर्ड इनको रखना पड़ता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनका रिकॉर्ड ये लोग रखते हैं, तो इन चीज़ों को जो है वो आप आपके आंसर में डाल सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों कुछ कुछ फैक्ट्रियाँ ऐसी भी होती है जिनके अंदर हज़ार्डस सब्सटेंसेस जो है वो बनते हैं। तो कुछ कुछ सब्सटेंसेस ऐसे होते हैं जो कि ह्यूमन कांटेक्ट से बिल्कुल ही सेफ रखने होते हैं, उनको स्टोर करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से गाइडलाइन दी गई होती है, उसके लिए जो है वो रेगुलेशंस बनाए गए होते हैं, तो उसके हिसाब से ही उसको जो है वो स्टोर करना पड़ता है। जैसे कि कई सारे पेस्टिसाइड्स वगैरह हैं, तो इनको जो है वो स्टोर करने के अलग-अलग रेगुलेशंस हैं, उनको जो है वो एक तयशुदा ढंग से ही वहाँ पर स्टोर करना पड़ता है। उसके अंदर कोई भी ढिलाई नहीं होनी चाहिए, वरना बहुत बड़ी आपदा आ सकती है, बहुत सारे लोग उसकी वजह से मर सकते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में ये रेगुलेशंस हमारे टोटल बिजनेस को किस तरीके से अफेक्ट करेंगे, या ये रेगुलेशंस के बारे में आप कुछ जानते हैं या नहीं, इसके बारे में भी पूछा जा सकता है। तो अगर आपको कुछ उस तरीके का experience है अगर आपने उसके बारे में कुछ सुना है तो आप बता सकते हैं। अगर ऐसा काम आपने पहले नहीं किया है तो आप बता सकते हैं कि इस तरीके का काम भैया मैंने नहीं किया है, तो इसके बारे में मुझे शायद ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन अगर आपकी कंपनी में ऐसे कोई सब्सटेंसेस बनते हैं जिनको कि स्पेशली रिजर्व प्रिजर्व करके रखना पड़ता है अच्छे ढंग से, तो उसके बारे में मैं सीख जाऊँगा। इसके अलावा पूछा यह जा सकता है कि एक Facility Manager को अलग-अलग लोगों को जो है वो हायर करके काम करवाना पड़ता है, जैसे कि कारपेंटर्स हो गए या फ्लोरिंग का काम करने वाले या लैंडस्केपिंग का काम करने वाले। तो ऐसे लोगों को जो है वो आप किस बेसिस पर कॉन्ट्रैक्ट देते हैं कि उनका पास रिकॉर्ड आप देखते हैं या नहीं, उनका काम की क्वालिटी आप देखते हैं या नहीं। तो ज़रूर दोस्तों ये आपको कहना ही चाहिए कि उनके पास रिकॉर्ड हम ज़रूर देखते हैं कि उन्होंने पहले कहाँ कहाँ पर काम किया है। अगर हमें पता चला कि हमारे आसपास ही कहीं काम किया है तो मे बी मैं वहाँ पर जा कर के फील्ड विजिट दे सकता हूँ कि किस तरीके से काम हुआ है और क्या दर्जे का काम हो रहा है, क्या वो हमारे कंपनी के स्टैंडर्ड के अनुसार है, और साथ ही साथ जिस तरीके का काम हम करवाना चाहते हैं उस तरीके का काम ये करने में सक्षम है या नहीं, उस तरीके के कितने काम इसने पहले कर रखे हैं, तो ये भी मैं देखूंगा। साथ ही साथ ये भी देखूंगा कि वैसा ही काम करने वाला इसका कोई कॉम्पिटिटर है क्या, तो वो कितने पैसे में काम कर रहा है, ये कितने पैसे में काम कर रहा है, इसकी काम की क्वालिटी क्या है, उसके काम की क्वालिटी क्या है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक प्रोसेस होती है और ये सारे क्राइटेरिया होते हैं। तो इन सारे क्राइटेरियाज़ के बारे में आप बता सकते हैं कि किस तरीके से कॉन्ट्रैक्टर को मैं चूज़ करूँगा। इसके अलावा दोस्तों ये भी पूछा जा सकता है कि एज अ Facility Manager आपने पहले कौन से कौन से सॉफ्टवेयर यूज़ किए हैं। तो इसके लिए भी कुछ कुछ सॉफ्टवेयर्स हैं जिनके अंदर रिकॉर्ड वगैरह रखा जाता है। तो ऐसे कोई सॉफ्टवेयर्स अगर आपने इस्तेमाल किए हैं तो उसके बारे में आप ज़रूर बता सकते हैं। ये एक एडेड प्लस पॉइंट आपके लिए ज़रूर बन सकता है। तो दोस्तों अब थोड़े से जो है वो बिहेवियरल क्वेश्चंस पे आते हैं। बिहेवियरल क्वेश्चंस मतलब क्या कि आपको पूछा जाता है कि क्या आपके साथ ये हुआ है, वो हुआ है। तो ये ऑब्वियसली जो एक्सपीरियंस लोग हैं उनके लिए लागू होता है ये सब कुछ। तो इन सवालों से सामने वाला ये जानने की कोशिश करता है कि ये आदमी प्रेशर के अंडर काम कैसे करता है। अगर इसके पास एक्सपीरियंस में कोई ऐसा बहुत चैलेंजिंग चीज़ आई है तो उससे ये आदमी किस तरीके से उभरा है, या कोई अगर चैलेंज आता है तो उससे उभरने के इसके क्या तरीके हैं, इसके बारे में वो लोग जानना चाहते हैं। तो दोस्तों वैसे ही कुछ सवाल देख लेते हैं। तो दोस्तों ये एक सवाल आ सकता है कि ऑब्वियसली एक Facility Manager को जो है वो सारे मेंटेनेंस के काम और सारे रिन्यूएशन के काम जो है वो करवाने होते हैं, उसके ऊपर सुपरविजन करनी होती है।
तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि क्या आपके पास experience में ऐसा हुआ है कि सारे मेंटेनेंस के काम एक साथ चालू हैं और उनको सबको कोऑर्डिनेट करना आपको बहुत ज़्यादा मुश्किल हुआ है, तो ऐसे सिचुएशन में आप उससे कैसे बाहर निकले? तो आप ये बता सकते हैं कि किस तरीके से मैंने ज़्यादा से ज़्यादा communication रखने की कोशिश की, कहीं भी मिस communication या मिस इन्फॉर्मेशन जाने के लिए कहीं भी गुंजाइश नहीं रखी, ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो कोऑर्डिनेटेड काम मैंने रखने की कोशिश की। और अगर आ, कुछ लोग एक ही तरीके का काम कर रहे हैं या उनका काम एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है तो उनका टाइम मैंने किस तरीके से मैनेज किया, और दूसरा काम जो है, दूसरा मेंटेनेंस का काम जो है, उनकी टीम को किस तरीके से मैंने एक साथ एक ही टाइम स्लॉट में बुला लिया, जिसकी वजह से उन सभी के ऊपर जो है वो कंट्रोल गेन करना मुझे आसान हो गया और सारी चीज़ें मैंने अंडर कंट्रोल ला दी। तो इस तरीके का जवाब जो है वो आप दे सकते हैं। खैर, मैंने तो अभी आपको एक जो है वो टेंटेटिव जवाब बताया है, लेकिन मे बी हर एक का experience जो है वो अलग हो सकता है, तो हर एक आदमी अपने खुद के experience के हिसाब से वहाँ पर जवाब देगा। इसके अलावा दोस्तों, एक Facility Manager के सामने ये भी चैलेंज होता है कि कंपनी का जो वर्किंग है वो कम से कम कॉस्ट में कैसे हो, ज़्यादा से ज़्यादा कॉस्ट कटिंग करने की कोशिश की जाती है। तो आपके लिए सबसे ज़्यादा टफेस्ट चैलेंज कौन सा रहा जब आपको जो है वो कॉस्ट कटिंग करनी थी लेकिन करना बहुत ही मुश्किल हो रहा था, बिल्कुल कट टू कट मामला हो रहा था। तो ऐसा कोई experience आपको आया है क्या जहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा कॉस्ट कटिंग करने की ज़रूरत थी लेकिन आपकी पूरी प्रोसीजर ऐसी थी या प्रोडक्शन ऐसा था जहाँ पर कॉस्ट कटिंग करना बहुत ही मुश्किल था, तो आपने उसे कैसे कैरी आउट किया, कैसे उसको अचीव किया? तो फिर आप बता सकते हैं कि आप काम करते वक्त या कॉस्ट कटिंग अगर आपने करना ठान लिया तो आप कितना ज़्यादा बारीकी से उसके ऊपर काम कर सकते हैं, कितना उसके पीछे हाथ धो कर के पड़ सकते हैं कि एक एक लाइट भी जो है जो कि फालतू में जल रहा है उसको बंद करना, यानी कि एकदम ग्रास रूट लेवल पर पहुंच पहुंच के जो है वो एक एक पाई जो है वो बचाने की कोशिश करना। और जो बड़े बड़े मेजर फैक्टर्स हैं जो कि कॉस्ट को बढ़ाते हैं उसके ऊपर स्टडी करना, उसके ऊपर सोल्यूशन लाना, उसको प्रोड्यूस करने के नए तरीके ढूंढना, या अगर कोई मशीन है जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा एनर्जी की खपत हो रही है और वो प्रोडक्शन कम कर रही है, तो उस मशीन के अंदर कुछ मॉडिफिकेशन कैसे किए जा सकते हैं या उस मशीन का काम जो है वो कम कैसे किया जा सकता है, दूसरे मशीनों के द्वारा उसका काम कैसे हल्का किया जा सकता है, इसके बारे में भी आप बता सकते हैं। तो ये आपका टेक्निकल नॉलेज हो जाएगा, ये और एक प्लस पॉइंट आपके लिए बन जाता है। इसके अलावा सवाल आता है दोस्तों कि आपको अगर मान लीजिए कोई एक बजट दिया गया है लेकिन आपका जो पूरा खर्चा है वो बजट से भी परे चला गया है, तो ऐसे सिचुएशन में आप क्या करेंगे? आपको तो सीनियर्स को जवाब देना पड़ेगा कि इतना बजट दिया था उससे भी ज़्यादा खर्चा कर लिया आपने, तो ये कैसे हो गया?
तो उसके बारे में अगर आपने कोई experience लिया है तो आप वहाँ पर जवाब दे सकते हैं। मे बी एक आइडियल एम्प्लॉय यही कहेगा कि हाँ, हमने आपको एक एस्टिमेट आपको ज़रूर दिया था, लेकिन उससे थोड़ा सा ज़्यादा खर्चा हमारी तरफ से हुआ है, लेकिन विश्वास रखें कि ये खर्चा जो है वो हमने आ, कोई भी फिजूल खर्ची नहीं की है, हमने क्वालिटी की तरफ ज़्यादा ध्यान दिया है। तो इस तरीके का जो है वो आप वहाँ पर एक्सप्लेनेशन में भी दे सकते हैं। तो ये टिपिकली जो है वो पर्सनल experience के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका क्या experience है और आप उससे कैसे बाहर निकले हैं। और एक सवाल ये है कि मान लीजिए आपने आ, कुछ वर्कर्स को जो है वो कुछ काम दिए हैं, बांट करके दिए हैं और एक ग्रुप करके उनको जो है वो काम करना है, एक ग्रुप में काम करना है, और आप ये पाते हैं कि आपके जो वर्कर्स हैं उनके अंदर थोड़ी सी डाइवर्सिटी आ गई है, यानी कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आ गया है, उनकी आपस में बन नहीं रही है। तो ऐसे सिचुएशन में एज ए Facility Manager आप क्या करेंगे? तो ऑब्वियस सी बात है कि आप उनके अंदर क्या प्रॉब्लम हो रहा है, क्यों प्रॉब्लम हो रहा है, ये जानने की कोशिश करेंगे, उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। उनको ये बताएंगे कि आप यहाँ पर पर्सनल कोई भी दुश्मनी निकालने के लिए नहीं आए हैं, आप यहाँ पर काम करने के लिए आए हैं और मैं आपका Facility Manager हूँ, मेरे ऑर्डर्स को आपको फॉलो करना है। आपके बीच में अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो उसका जो असर है वो आपके काम पर नहीं होना चाहिए, काम बिल्कुल समय पर होना चाहिए। इन चीज़ों का जो है वो उनको एहसास कराना, ये भी एक Facility Manager का वहाँ पर काम होता है। और एक दोस्तों आखिरी सवाल है लेकिन बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, और वो सवाल ये है कि मान लीजिए आपने आपकी प्रेमाइसिस के अंदर कोई ऐसी चीज़ देखी जो कि पोटेंशियली हजार्डस है, जिससे किसी को चोट लग सकती है, किसी की जान जा सकती है, कोई एक्सीडेंट हो सकता है, तो फिर आपने उसके ऊपर किस तरीके से एक्शन लिया? तो दोस्तों ये आपका जो है वो प्रेजेंस ऑफ माइंड कितना अच्छा है और आप आपके काम में कितने ज़्यादा experience है, ये चीज़ शो ऑफ करने का बहुत बढ़िया मौका है। अगर आपके साथ पास में ऐसा कुछ हुआ है तो उसको ज़रूर विस्तार से बताएं कि किस तरीके से मैंने जो है वो वहाँ पर जो स्टेप्स लेने चाहिए थे वो रैपिडली लिए और इमीडिएटली उस प्रॉब्लम को जो है वो सॉल्व कर दिया, सभी की जान बचा ली और सभी को सेफ रखा। तो ये आप अगर बताएंगे तो सामने वाले को ये पता चलेगा कि ये आदमी जो है वो अपने काम में कितना ज़्यादा अच्छा है और इसका हर एक डिटेल के ऊपर बिल्कुल पैनी इसकी नज़र रहती है, हर एक डिटेल के ऊपर ध्यान रहता है। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ अगर ऐसे ही वीडियो देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर पर्टिकुलर, अ, यहाँ पर Facility Manager से रिलेटेड और Videos देखने हैं, जैसे कि इनका जॉब क्या होता है, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती है, इनको सैलरी कितनी मिलती है, तो ये सारे वीडियो मैंने बना करके रखे हैं। आप यहाँ पर ऊपर आई बटन पे क्लिक करके उनको भी देख सकते हैं।